नमस्कार किसान भाइयों, D Garden में आप सभी किसान भाइयों का एक बार फिर से स्वागत है और आप बने हुए हैं डीवी दामा के साथ। कुछ किसान भाइयों के बार बार कमेंट आ रहे हैं और वो पूछना चाहते हैं कि हम अपनी सरसों की फसल की बुआई किस समय तक कर सकते हैं ताकि हमें इससे अच्छी सी पैदावार मिल सके। तो किसान भाइयों देखिए, मैं यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ, हम इसकी तीन चरणों में बुआई करते हैं सरसों की फसल की। पहला जो चरण है किसान भाइयों, वो पहली अक्टूबर से और 20 अक्टूबर तक आप इसकी अगेती बुआई कर सकते हैं और काफ़ी किसान भाइयों ने इसकी बुआई की भी हुई है। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, यह किसान भाइयों तीन अक्टूबर में इसकी बुआई की गई थी और काफ़ी अच्छे पौधे हो चुके हैं और इससे हमें बहुत ही अच्छी पैदावार मिल जाती है। अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों दूसरे चरण की। दूसरे चरण में आप 20 अक्टूबर से 10 नवंबर के बीच में इसकी बुआई कर सकते हैं, उससे भी हमें किसान भाइयों अच्छी सी पैदावार मिल जाती है। और तीसरे चरण में जो किसान भाइयों बात करते हैं, वो आप इसकी बुआई कर सकते हैं दस नवंबर से और 10 दिसंबर के बीच में इसकी बुआई कर देते हैं। लेकिन किसान भाइयों उससे क्या होता है, हमारी सरसों की फसल उग तो जाती है और पैदावार भी ठीक ठाक सी हमें दे देती है, लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छी पैदावार वो हमें नहीं दे पाती है। इसका कारण भी किसान भाइयों मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, जैसे ही हम अगेती बुआई करते हैं सरसों की, तो हमारे सरसों के पौधे के पास में किसान भाइयों इतना समय होता है कि वो काफ़ी अच्छे से बढ़वार करता है और उसमें से जब बीज का तना निकल करके चलता है, उसके साथ साथ कई अन्य शाखाएं भी निकल आती हैं, जिन सभी पर फूल आते हैं और फलियां बनती हैं। और किसान भाइयों सबसे बड़ी बात यह है, जो हम अगेती बुआई करते हैं सरसों की, उसमें बीमारियां भी ना के बराबर लगती हैं। और तीसरा कारण आप सभी किसान भाई जानते हैं, जैसा कि सभी फसलों पर हमारे धूप की बहुत ही आवश्यकता होती है, बहुत ही ज़रूरत होती है। बिना धूप लगे हमारी फसलें कमज़ोर हो जाती हैं। तो जैसे ही हम इसकी अगेती बुआई करते हैं, लगभग आधे दिसंबर तक किसान भाइयों धूप काफ़ी अच्छी निकली रहती है और तब तक अगेती हमारी सरसों की फसल पे फूल बन करके फलियां बननी शुरू हो जाती हैं। यानी कि काफ़ी अच्छी धूप लगने के कारण उनमें फल अधिक लगता है और फूल अधिक आते हैं, इसलिए हमें अगेती फसल से किसान भाई काफ़ी अच्छी पैदावार मिल जाती है। लेकिन जैसे ही हम पछेती बुआई करते हैं, उसमें कई समस्याएं आ जाती हैं, वो मैं जल्दी जल्दी आपको थोड़ा बता देता हूँ। देखिए, जैसे ही हमारी पछेती फसल का किसान भाई सरसों का पौधा होता है, उसके पास में इतना समय नहीं बच पाता है कि वो काफ़ी अच्छे से बढ़वार कर सके। जैसे ही वो उग पाता है, उसमें से बीज का तना निकल करके उस पर फूल आना शुरू हो जाता है और उसमें से ब्रांच यानी कि शाखाएं भी बहुत ही कम निकल पाती हैं, ना के बराबर। तो सिंगल पौधा किसान भाई हमारा रह जाता है, उस पर फूल भी कम संख्या में आता है और फली भी कम बन पाती है। और सबसे बड़ी समस्या किसान भाइयों तब आती है जब हमारा पौधा उग करके उसमें से बीज का तना निकल आता है और फूल बनना शुरू होता है। यानी कि 15-20 दिसंबर तक ये हमारा पौधा इस प्रक्रिया में आ पाता है और तब तक किसान भाइयों धूप निकलना बंद होकर के धुंध पड़ना शुरू हो जाती है। और अधिक धुंध के कारण किसान भाइयों धूप न पड़ने के कारण हमारे पौधे पर ना तो अच्छे से फूल बन पाता है और हमारी जो फलियां बनती है किसान भाइयों वो भी काफ़ी कमज़ोर रह जाती हैं। और इसी के साथ साथ एक समस्या और भी आ जाती है कि धूप ना पड़ने के कारण हमारी फसल में बीमारियां भी काफ़ी उत्पन्न हो जाती है, यानी कि फंगस वगैरह लगना शुरू हो जाती है, जिसके कारण हमारी फसल काफ़ी कमज़ोर हो जाती है।
तो किसान भाइयों, अगर आप सरसों की बुआई करने जा रहे हैं और अच्छी पैदावार लेना चाहते हैं तो 10 नवंबर से पहले पहले अपनी सरसों की बुआई कर ले। इसके बाद अगर बुआई करते हैं तो बहुत ही जल्दी करके करें, ज़्यादा लेट किसान भाइयों ना करें, तो आप अपनी फसल से काफ़ी अच्छी पैदावार ले सकते हैं। तो किसान भाइयों, ये थी एक बेसिक सी जानकारी सरसों की फसल के ऊपर। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले और इस काली सी घंटी को किसान भाइयों जरूर दबा ले, ताकि आने वाली वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुँच सके। एक नई जानकारी के साथ किसान भाइयों अगली वीडियो फिर मिलते हैं। तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।